Hello friends, welcome again on Easy Explore Pharma. So हम लोग फार्म physical pharmaceuticsII पढ़ रहे थे जो कि 4th semester में आता है। इसमें हम लोग आइडेंटिफिकेशन, अप टू आइडेंटिफिकेशन तक स्टडी कर लिए थे। अब हम लोग इस वीडियो लेक्चर में formulation of emulsion स्टार्ट करेंगे। सो, हम लोग इस लेक्चर का टॉपिक क्या है? Formulation of emulsion. Now what is the meaning of formulation? Formulation का मतलब होता है कि हम लोग emulsion को कैसे बनाएंगे। यहाँ पे लिखा भी है formulation means how can we make emulsion by using the various ingredient. बहुत सारे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके हम लोग कैसे एक emulsion का फॉर्मुलेशन करते हैं। अब ध्यान दीजिए, अगर घर में भी एक टी भी बनाना होता है तो उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं, है ना। टी बनाने के लिए आप लोग सबसे पहले दूध लेंगे, उसमें चाय पत्ती, चीनी, ये सब कुछ ऐड करने के बाद ही एक हमारा टी बनेगा। उसी तरह से हम लोग बना क्या रहे हैं? Emulsion. अब ऐसा तो नहीं है पानी उठाएं, उसमें ऑयल डालें और बोल दें कि oil in water emulsion type है, ऐसा तो नहीं होगा। इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया जाता है। सो हम लोग वही उन्हीं इंग्रेडिएंट पे मेन फोकस होगा कि कौन-कौन सा इस्तेमाल किया जाएगा। तो आइए स्टार्ट कीजिए। Formulating ingredient. What are the ingredient that we used for the formulation of emulsion? First हमारा हो जाएगा ऑयल फेज और aqueous phase. Oil phase and aqueous phase ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी एक नॉलेज के लिए मैं यहाँ पे रखी हूँ इसको। ऑयल फेज कहने का मतलब है कि हम लोग एक ऐसा emulsion बना रहे हैं जिसमें ऑयल ज़्यादा है। तो आप लोग ही बताइए वो कैसा emulsion हो जाएगा। ऑयल ज़्यादा है मतलब क्या होगा, किस तरफ होगा? इस तरफ होगा। ऑयल ज़्यादा है मतलब उसमें वाटर इस तरफ होगा। वो कैसे emulsion हो गया? W by O type of emulsion हो गया। मतलब हम लोग को W by O type of emulsion बनाना है, उसके लिए हम लोग ऑयल फेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। So oily phase mainly used in the O W by O type of emulsion. कुछ एग्जाम्पल है जैसे फिक्स्ड ऑयल हो गया, castor oil, almond oil, a arachis oil and cod liver oil. इसको याद कैसे रखिए? Double A and double C, ऐसे याद रख सकते हैं। ए मीन्स क्या होगा? आलमंड, सेकंड क्या हो जाएगा? अराकिस, थर्ड क्या हो जाएगा? कैस्टर एंड फोर्थ क्या हो जाएगा? Cod liver oil. Double A double C से फिक्स्ड ऑयल का याद कर लीजिए। नेक्स्ट हम लोग का क्या आएगा, इसी में एग्जाम्पल क्या है? वोलाटाइल ऑयल का। वोलाटाइल ऑयल जनरली क्या समझते हैं? मतलब ऐसे ऑयल जो कि इवेपोरेट हो जाता हो, वेपराइज हो जाता हो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे आके। तो वैसे कौन-कौन से है example? Turpentine oil, peppermint oil and the cinnamon oil. ठीक है, ये तीन ऐसे एग्जाम्पल है जो कि वोलाटाइल ऑयल है।
नेक्स्ट हमारा आएगा एक्वस फेज। एक्वस फेज में देख लीजिए, सिम समझ में भी आ रहा होगा कि अगर oily phase W by O type of emulsion के लिए यूज़ कर रहे हैं, मतलब एक्वस फेज हम लोग, अगर हम लोग कहते हैं कि हम लोग एक्वस फेज यूज़ करेंगे, मतलब कि हम लोग कौन सा emulsion बना रहे हैं, एक्वस फेज किसमें डालते हैं, वाटर में। वाटर किस तरफ रहेगा, उस तरफ रहेगा, और बीच में स्लैश देके ओ, मतलब हम लोग O by O by W type of emulsion बना रहे हैं by using the aqueous phase. अब ऐसा नहीं है कि एक पानी लिए और एक ऑयल ले लिए, ऑयल को पानी में डाल दिए तो बोल दिए लो एक emulsion बन गया जो कि इस टाइप ऑफ emulsion है। नो, ऐसा नहीं होता है। वो फेज हम लोग बनाएंगे लेकिन उसके साथ और भी कुछ कुछ इंग्रेडिएंट को ऐड करेंगे, जैसे इलेक्ट्रोलाइट हो गया, प्रिजर्वेटिव हो गया, ऑर्गेनोलेप्टिक एजेंट हो गया, और भी कुछ कुछ जिसको हम लोग आगे देखेंगे। नेक्स्ट हम लोग का आएगा that is emulsifying agent. Emulsifying agent कहने का मतलब है एस, इसको हम लोग इमल्जेंट भी कहते हैं और इसी को इमल्सीफायर भी कहते हैं। अब आता है क्वेश्चन, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि what is emulsifier, what is emulsi emulsifying agent and what is emulgent. This point you have to remember that emulgent को ही Emulsifying agent बोलते हैं, इसी को इमल्सीफायर कहते हैं। मुझे याद है ये एग्जाम में आ गया था, मैं सोची ये क्या है और फिर इसके बारे में इधर उधर ढूंढने लगी, सोची नहीं आएगा, लेकिन इमल्जेंट को ही Emulsifying agent कहते हैं। ये बात आप लोग अच्छे से याद रखिए, ठीक है। अब देख लेते हैं ये इमल्सीफायर आखिर होता क्या है। तो Emulsifying agent को, जिसको इमल्सीफायर भी कहते हैं, इसको हम लोग इसलिए इस्तेमाल करते हैं ताकि इंटरफेशियल टेंशन को डिक्रीज कर पाएँ। अब आता है क्वेश्चन कि इंटरफेशियल टेंशन क्या है। ये देखिए, एक हम लोग emulsion बना रहे हैं, ठीक है, दो लिक्विड emulsion में क्या होगा, दो इमिजिबल लिक्विड होंगे। तो लीजिए, एक हमारा ये लिक्विड हो गया, एक हमारा ये लिक्विड हो गया, इसको हम लोग लिक्विड वन कहेंगे और इसको लिक्विड टू कहेंगे। अब देखिए इसके इंटरफेस पे क्या होगा, कुछ टेंशन होगा, इसके इंटरफेस पे भी कुछ टेंशन होगा। कई बार क्या होते हैं, ये दोनों इंटरफेस, इंटरफेस पे होने वाले इस टेंशन की वजह से, देखिए इस टेंशन की वजह से क्या होगा कि ये दोनों आपस में नहीं रह पाते हैं। तो देखिए ये जो इंटरफेस है उसके कारण ही ये emulsion क्या होता है, अनस्टेबल होता है। ये तो सबको पता होगा, यहाँ पे emulsions are generally what is unstable, unstable, thermodynamically unstable होता है। तो एक रीज़न ये भी होता है कि दोनों लिक्विड के बीच में क्या होते हैं, हाई इंटरफेशियल टेंशन होते हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अगर सोचिए इस इंटरफेस को कम कर दिया जाए तो इसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। एक फ्रेश पेज में मैं यहाँ अच्छे से समझाती हूँ। ये देख लीजिए, ये हमारा emulsion हो गया, ठीक है, ये एक लिक्विड है, ये एक लिक्विड। अब क्या होगा, अगर ये दोनों के बीच में इंटरफेशियल जो टेंशन है उसके कारण क्या है, ये अनस्टेबल है। अगर ये इंटरफेशियल टेंशन को डिक्रीज कर दिया गया तो उसकी अनस्टेबिलिटी भी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। अनस्टेबिलिटी डिक्रीज हो रही है मतलब क्या बढ़ रही है, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। So by reducing the interfacial tension we can increase the stability of the emulsion. तो हम लोग इसके इंटरफेशियल टेंशन को जनरली डिक्रीज करने के लिए हम लोग Emulsifying agent का ऐड करते हैं। सो फाइनली हम लोग क्या बोलेंगे, इमल्जेंट। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Emulsifying agent. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक और नाम बताइए, that is emulsifier. ठीक है, अब इसके बारे में हम लोग और थोड़ा ज़्यादा डीप जाके समझते हैं क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी एग्जाम में चलो ठीक है formulation of emulsion नहीं पूछा, अगर यही पूछ दिया कि write about the emulsifying agent पाँच मार्क्स, तो उसमें भी आप लोगों को काफ़ी एक्सप्रेस करके लिखना होगा। तो देख लीजिए इस वीडियो से ही वो पाँच मार्क्स का भी क्लियर हो जाएगा। तो Emulsifying agent और इमल्सिफाइंग और emulsifier, it reduce the interfacial tension between the two immiscible liquid to form the stable emulsion. यही है जो मैंने अभी जस्ट आपको बताया है। So combination of emulsifiers are used to produce the stable emulsion. अब हम लोग देखेंगे कभी-कभी क्या करते हैं कि एक इमल्सीफायर का यूज़ ना करके कॉम्बिनेशन ऑफ इमल्सीफायर का यूज़ करते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं what are the types of emulsifying agent. Generally इसका टाइप देख लीजिए, दो होता है, primary emulsi-, primary emulsifier and secondary emulsifier. Primary emulsifier को हम लोग ट्रू इमल्सीफायर भी कहते हैं। और क्यों ये यूज़ होता है, आखिर क्यों आइडेंटिफिकेशन है, इसलिए क्योंकि प्राइमरी इमल्सीफायर फाइन emulsion के प्रोडक्शन के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, और सेकेंडरी इमल्सीफायर क्यों हम लोग कोर्स emulsion के लिए यूज़ करते हैं। अब ये फाइन और कोर्स emulsion तो आप लोग पढ़ ही चुके होंगे, इसके टाइप्स में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। नहीं भी अगर आप लोग जानते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को विजिट कीजिए, वहाँ प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे जितने भी हैं सारे ही इसके स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक के वीडियोस मिल जाएंगे। प्लस में सारे ही नोट्स अवेलेबल हैं W W W dot Easy Explore Pharma dot online से, वहाँ से भी ले सकते हैं। So primary emulsion is generally use to make the fine emulsion and secondary emulsifier is used to produce the coarse emulsi-, emulsion. इसको ट्रू इमल्सीफायर भी कहते हैं। और ये जो सेकेंडरी इमल्सीफायर होता है वो इनडायरेक्टली स्टेबलाइज करता है emulsion को। अब आएगा इनडायरेक्टली कैसे, इनडायरेक्टली ऐसे by using the thickening agent. मतलब ये क्या करेगा ना कि इसमें एक ऐसा एजेंट डाल देगा जो कि थिक होगा। थिक मीन्स वो ऑलरेडी थिक है, मतलब मोटा है, तो फिर जाने के बाद वो क्या करेगा, वो स्टेबलाइज कर देगा emulsion को। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स देख लीजिए, सेकेंडरी इमल्सीफायर का लिखा भी है, stearic acid and stearyl alcohol. खैर एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट नहीं होता है थ्योरी पर्पज से, बट फिर भी देख लीजिए। नेक्स्ट हम लोग आते हैं तो नेक्स्ट क्या है हमारा, that is ideal properties of emulsion. Ideal मतलब होता है कि emulsion के कौन-कौन सी आइडियली और उसके कौन-कौन से खासियत के कारण हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। तो फर्स्ट है हमारा it should reduce the interfacial tension. जो हम लोग तभी उसको emulsion कह सकते हैं जब वो इंटरफेशियल टेंशन को डिक्रीज करेगा, क्योंकि हम लोग उसी पर्पस के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं। It should impart the adequate viscosity. हम लोगों को विस्कोसिटी ऐसा इमल्सिफायर ही यूज़ करेंगे जिसकी विस्कोसिटी मेंटेन करने की अच्छी तरीके से कर सके। नेक्स्ट हम लोग का आएगा it should be physically and chemically stable. अब ऐसा नहीं है कि एक emulsion में क्या किए कि ऐड किए कर दिए एक इमल्सिफायर, अब वो ऐसा है कि वो दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अपने पास लेके आ गया, बोला कि आ जाओ मेरे को कॉन्टेमिनेट कर दो, तो ऐसा नहीं होगा ना। तो इस तरह के हम लोग हमारे emulsion क्या हो जाएगा, स्पॉइल हो जाएगा। सो हम लोग ऐसा इमल्सिफायर एजेंट का इस्तेमाल करेंगे जो कि थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होगा, मतलब वो किसी गैशियस से किसी अदर चीज़ से ये रिएक्ट नहीं करेगा, ठीक है। React. It should, it should inert and non toxic and physically and chemically stable, यही चीज़ है। तो ये आप लोग मेंशन कर सकते हैं। अगर पाँच मार्क्स का आ गया तो देखिए लेक्चर हम लोग फॉर्मुलेशन पढ़ रहे हैं, उसमें Emulsifying agent को भी साथ में लेके पाँच मार्क्स का चल रहा है। अगर आ गया तो क्या कीजिएगा, पहले डिफिनेशन लिखिएगा, डिफिनेशन के बाद उसका टाइप लिखिएगा, प्राइमरी और सेकेंडरी emulsion, उसके बाद उसको थर्ड पॉइंट में आइडियल प्रॉपर्टीज़ लिखिएगा, आइडियल प्रॉपर्टीज़ के बाद उसकी classification को देखिएगा। classification में देखिए क्या है, natural emulsifying agent, semi synthetic emulsifying agent and the synthetic emulsifying agent. मतलब हम लोग ऐसे लिख सकते हैं इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड हो रहे हैं, थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो रहे हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, नेचुरल Emulsifying agent, सेकंड हमारा क्या है, that is semi synthetic, semi synthetic, और थर्ड हमारा क्या है, that is synthetic emulsifying agent. तो अब ये नेचुरल, नेचुरल मतलब नेचुरल जो कहाँ से ऑब्टेन्ड होगा, नेचर से ऑब्टेन्ड होगा, जैसे कि प्लांट से ऑब्टेन्ड होगा, जैसे कि एनिमल से ऑब्टेन्ड होगा, तो उसको कैसे कहेंगे, नेचुरल Emulsifying agent कहेंगे। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स इसके देख लिए, जैसे कुछ पॉलीसैकेराइड्स हो गए, कुछ हमारा क्या हो गया, स्टेरोल कंटेनिंग Emulsifying agent हो गया। Anyways there is no need to remember this all, we have, we can remember one और two examples, that is enough for us. तो फॉर हम लोग कर सकते हैं, जैसे प्लांट से हम लोग को पॉलीसैकेराइड चलिए अगर मिलता है तो पॉलीसैकेराइड से कुछ एग्जाम्पल याद कर लीजिए। कैसे याद कीजिएगा, double A T, double A T करके याद कीजिए। डबल ए मीन्स क्या हो जाएगा, acacia, acacia and agar, double A T, acacia agar and T means क्या हो जाएगा, ट्रैगाकैंथ, अकेसिया अगर ट्रैगाकैंथ। तो ये कैसा हो जाएगा, डबल ए T, that is the example of the polysaccharides which is came under the natural emulsifying agent. ठीक है, नेक्स्ट हम लोग का स्टेरोल कंटेनिंग Emulsifying agent हो जाएगा। स्टेरोल मतलब छोड़िए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे। स्टेरोल मतलब विच कंटेन द स्टेरॉइड्स। तो देखिए एग्जाम्पल इसका उल्फैट हो गया, एग योल्क, ये एनिमल से जनरली ऑब्टेन किया जा रहा है। और पॉलीसैकेराइड्स कहाँ से था? प्लांट से था। तो प्लांट्स वाला में क्या लिखिएगा आप लोग, यहीं पे एग्जाम्पल डाल के क्या हो जाएगा, डबल ए टी हमारा हो जाएगा। और एनिमल वाला में यहीं पे एग्जाम्पल डाल के जितने भी शीप से क्या ऑब्टेन होता है जनरली वही याद रखिएगा, शीप से ऑब्टेन होते हैं वूल फैट। ठीक है, एक एग्जाम्पल दैट इज इनफ। ऐसे और लिख सकते हैं egg yolk, wool alcohol, gelatin etcetera. Next हमारा फर्स्ट हमारा खत्म हो गया नेचुरल, है ना। नेक्स्ट हमारा आएगा सेमी सिंथेटिक। सेमी सिंथेटिक की बात करें मतलब कि जो कि in external as well as internal preparation of the natural emulsifying agent. Natural emulsifying agent को एक तरह से एक्सटर्नल या फिर इंटरनल प्रिपरेशन करके हम लोग सेमी सिंथेटिक बना सकते हैं। सेमी सिंथेटिक मतलब प्राइमरी इमल्सिफाइंग को अगर हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं, मतलब प्राइमरी इमल्सिफाइंग कहाँ से मिला था, नेचर से मिला था, मतलब नेचर से जो मिलेगा उसको थोड़ा थोड़ा प्रोसेसिंग करके हम लोग एक Emulsifying agent बनाएंगे, that is known as a semi synthetic emulsifying agent. ठीक है, तो इसके डेफिनेशन में यही लिखिएगा, used as a primary in both external and internal preparation. It produce O by W type of emulsion. Generally क्यों इस्तेमाल करते हैं O by W type of emulsion को प्रिपेयर करने के लिए। वही नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट हमारा क्या हो जाएगा, इसके एग्जाम्पल देख लीजिए, सेमी सिंथेटिक एग्जाम्पल है। सेमी सिंथेटिक एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे, हो जाएंगे इसके मिथाइल सेलुलोज। एग्जाम्पल इसलिए लिख रही हूँ ताकि वीडियो देखते देखते एग्जाम्पल एटलीस्ट सब कुछ याद हो जाए आप लोगों को। मिथाइल सेलुलोज, और फिर एक और हम लोग का क्या हो जाएगा, सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज। एक सेलुलोज याद कीजिए, सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल लगाना है। और एक एग्जाम्पल ऐसे याद कीजिए कि सेलुलोज तो सब में है, सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज एक एग्जाम्पल याद कर लिया। दूसरे एग्जाम्पल में क्या किया कि इसको हटा दिया, मिथाइल सेलुलोज, ठीक है ना, ऐसे हो गया। अब हम लोग आते हैं सिंथेटिक, नाम से पता चल रहा है सिंथेटिक मतलब कहाँ से ऑब्टेन होगा, डायरेक्ट हम लोग इसको बना रहे हैं। बनाने मतलब बहुत सारे प्रिपरेशन करके एक बार तो यहाँ से ऑब्टेन हो गया कोई भी सब्सटेंस, ऑब्टेन होने के बाद उसमें हम लोग सर्फेक्टेंट डाल के और भी कुछ कुछ इंग्रेडिएंट डाल के Emulsifying agent डाल रहे हैं। देख लीजिए हम लोग emulsion प्रिपेयर कर रहे थे, अब क्या प्रिपेयर करने लगे, Emulsifying agent, यही होता है। तो नेक्स्ट देख लीजिए आयनियोनिक, कैटियोनिक, नॉन आयोनिक, ये इसका टाइप होगा, सिंथेटिक का टाइप होगा ये, ठीक है ना। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है ionic, anionic, cationic, non ionic. So anionic मतलब क्या हो जाएगा, एनायन होगा, कैटियोनिक मतलब कैटायन होगा, नॉन आयोनिक मतलब दोनों में से कुछ नहीं होगा।
इसके जो एग्जाम इंपॉर्टेंट होते हैं वो होते हैं इसके एग्जाम्पल्स। तो synthetic emulsifying agent four parts five parts में डिवाइड हुआ, anionic, cationic, non ionic, inorganic and alcoholic. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप कर सकते हैं, तीन भी लिख सकते हैं। तो इसका एग्जाम्पल अब देख लीजिए एनियोनिक का। एनियोनिक का तीन एग्जाम्पल है, metallic soap, alkali soap and sodium lauryl sulphate. Cationic का दो है, बी सी, बी और सी करके। B means benzalkonium, C means cetrimide. Non ionic का क्या हो जाएगा, जीएस करके याद कीजिए, ग्लिसरॉल और सॉर्बिटोन। सो यहाँ तक इस वीडियो लेक्चर में मैं हम लोग कहाँ तक कवर कर चुके हैं, इस वीडियो लेक्चर में देखिए हम लोग हम लोग यहाँ तक कवर कर चुके हैं Emulsifying agent के लिए। उसको हम लोग थोड़ा डीप पढ़ने लगे इसलिए टाइम लग गया। सो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग बाकी का बचा हुआ तीन इंग्रेडिएंट जो इस्तेमाल करते हैं, that is preservative, antioxidant and organoleptic agent, ये तीनों को कवर करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को देखिए, अगर पसंद आ रहा है तो हमें सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नोट्स अवेलेबल हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके लीजिए या फिर डायरेक्ट हमारे साइट पे विजिट कीजिए। क्या कीजिएगा आप लोग, गूगल में जाके लिखिएगा W W W dot easy explore pharma dot online. तो हमारा क्या आपके पास सारे notes as a semester wise आ जाएंगे, आपको जो भी चाहिए होगा ले लीजिएगा, that is absolutely free. Thank you so much for watching us.